नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी बढ़िया होंगे, बेहतर होंगे। दोस्तों मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट एंड आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और most important topic Google ads के बारे में। देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं google ads के बारे में। मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि google ads क्या होता है, स्टार्टिंग से आपको एक्सप्लेन करूंगा google ads के बारे में एंड उसके बाद आपको बताऊंगा कि google ads का जो अकाउंट है वो आप कैसे बना सकते हैं step by step. And video के एंड में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि google ads का अकाउंट बनाने के बाद आप उसके कैंपेन्स को कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, अपने यूट्यूब वीडियोस को प्रमोट करने के लिए, ऐप इंस्टॉल करवाने के लिए, या जो भी आपके अलग अलग गोल्स हैं उनको कंप्लीट करने के लिए आप एक कैंपेन 10 से 15 मिनट में कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो में आज मैं आपको प्रैक्टिकल लाइव करके दिखाने वाला हूं। अगर आप google ads को सिर्फ एक ही वीडियो में समझना चाहते हैं, आप उसको सीखना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप एंड तक देख लो। इस वीडियो को देखने के बाद आपको google ads से रिलेटेड, उसका अकाउंट कैसे बनाते हैं उससे रिलेटेड, कैंपेन बनाने से रिलेटेड और कोई वीडियो नहीं देखना पड़ेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स google ads से रिलेटेड जो भी हैं वो क्लियर होने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, मेरा नाम राहुल है, मैं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हूं। पिछले चार साल से मैं डिजिटल मार्केटिंग में हूं। अगर आप दोस्तों मेरे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं, मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं और आप भी आगे बढ़ के पैसा कमाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना एंड मुझे सपोर्ट करना। इस चैनल का टारगेट है दोस्तों वन मिलियन। सपोर्ट करोगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और इसी प्रकार के वीडियोस में आपके लिए आपके लिए लगातार बनाता रहूंगा, आपको सिखाता रहूंगा। अगर आप सीखेंगे, काम करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आप भी आगे बढ़ेंगे, पैसे कमाएंगे। तो यहाँ पे देखिए करना क्या है दोस्तों, आपको सबसे सबसे पहले जाना है गूगल बाबा पे एंड यहाँ पे आपको टाइप करना दोस्तों एड्स गूगल एंड सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखिए google ads का Official website दिख जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, इस Official website के लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप Official website के लिंक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने google ads का जो Official website है, जहां से आप google ads का अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, इसको मैनेज कर सकते हैं, अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं, वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। एंड एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, देखिए अगर आप इन 2023 अपना अकाउंट बना रहे हैं नया, तो आपको google ads 20,000 का क्रेडिट भी दे रहा है, यानी कि फ्री आपको 20,000 का कूपन दे रहा है। लेकिन मैं आपको एक बात पहले बताना चाहूंगा, 20,000 आप जब खुद इन्वेस्ट करोगे तब आपको 20,000 का कूपन यहां से google ads देगा। पहले आप 20,000 की उम्मीद छोड़ दो, गूगल 20,000 कभी भी आपको पहले नहीं देगा। जब आप अपनी पॉकेट से 20,000 लगाओगे तो आप यहाँ पे 20,000 को वापस से ले सकते हैं और वापस से google ads में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बैंक अकाउंट में आपको पैसा नहीं मिलेगा। इस चीज को क्लियर अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा। अब अगर हम google ads की बात करें, देखिए google ads का अकाउंट बनाने से पहले, इसको समझने से पहले आप इसके बारे में पहले जान लो google ads होता क्या है। देखिए google ads की अगर हम बात करें तो google ads दोस्तों गूगल का एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको आप वैसे तो फ्री में यूज कर सकते हैं, लेकिन ये एक एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है जहां से आप अपने बिजनेस को, अपने वीडियोस को, अपने ऐप्स को या फिर जो भी आपके गोल्स हैं बिजनेस प्रमोशन से रिलेटेड, उन सभी को आप google ads यानी कि जो एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है वहां से आप फुलफिल कर सकते हैं और अपने बिजनेस की ग्रोथ की जो भी अपॉर्चुनिटीज हैं उनको आप इसकी मदद से ले सकते हैं।
जितने भी गूगल पे, यानी कि जितने भी गूगल पे, चाहे वो Youtube channel ले सकते हैं या आप ब्लॉग ले सकते हैं या फिर कोई भी वेबसाइट या प्लेटफॉर्म ले सकते हैं, अगर वो मोनेटाइज है तो आप उस हर प्लेटफॉर्म को google ads से टारगेट कर सकते हैं और वहां पे आप अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं। तो I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। कोई कंफ्यूजन है कमेंट करिएगा, मैं मेरी टीम आपको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। अच्छा लग रहा वीडियो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड सपोर्ट करने के लिए प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब हम बात करते हैं दोस्तों एड अकाउंट बनाने की। अगर आप google ads का इस्तेमाल करना चाहते हैं दोस्तों तो आपको यहाँ पे अपना एक एड अकाउंट बनाना पड़ेगा, google ads account. तो यहाँ पे देखिए वो कैसे बना सकते हैं। आपको करना क्या है, सिंपली देखिए यहाँ पे आपको दो बटन दिखेंगे, साइन इन और गेट स्टार्टेड। आपको सिंपली करना क्या है, अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो आपको गेट स्टार्टेड पे बटन पे क्लिक करना है। ऑलरेडी आपके पास कोई जीमेल है या अकाउंट है तो आप साइन इन पे क्लिक कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे सिंपली करना क्या है, अगर आप फर्स्ट टाइम करें तो क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, माई पर्सनल यूज आपको ये ऑप्शन चूज करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी डालनी है एंड सॉरी आपको फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पे आपको लास्ट नेम डालना है एंड यहाँ पे दोस्तों कोई भी ईमेल आईडी आप यहाँ पे ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देखिए कोई भी आपको डेमो दिखाने के लिए मेल आईडी ले लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पे देखिए एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। आपको भी अपना एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पे दोस्तों क्रिएट करना है एंड उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करोगे, ये जीमेल आपके पास नहीं है गूगल के पास, तो ये आपको दूसरा सजेस्ट करेगा, तो आप कोई भी ईमेल ले सकते हैं, उठा सकते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके आपसे बोला जा रहा है फोन नंबर, तो यहाँ पे देखिए फोन नंबर आपको डालना पड़ेगा जिस भी फोन नंबर से आप यहाँ पे अपना जो है मेल अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने फोन नंबर डाला एंड उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको एक ओटीपी जाएगा गूगल की तरफ से, तो वो ओटीपी दोस्तों आपको यहाँ पे डाल देना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ दोस्तों, देखिए ओटीपी यहाँ पे ओटीपी मैंने डाला एंड सिंपली दोस्तों आपको वेरीफाई बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए फोन नंबर डल गया। अब यहाँ पे रिकवरी ईमेल एड्रेस ऑप्शनल है, आप इसको स्किप कर सकते हैं, बाद में ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो आपको डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे देखिए अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डाल देता हूँ। मैं यहाँ पे रियल नहीं डालूंगा, लेकिन आप अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो रियल डालिएगा ताकि आपका अकाउंट रिकवर करने में आपको आसानी हो जाए। उसके बाद दोस्तों जेंडर, तो मैं यहाँ पे मेल एंड यहाँ पे सिंपली आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। आपका मेल आईडी बन गया, यस I am के ऊपर आपको क्लिक करना है। नीचे आपको स्क्रॉल करके I agree के ऊपर आपको क्लिक करना है and in five to seven minutes आपका जीमेल अकाउंट भी बन गया और इसी जीमेल से आपका ऑटोमेटिकली देखिए यहाँ पे google ads का अकाउंट भी ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों in next five to ten minutes आप अपने google ads का अकाउंट इजीली क्रिएट कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कुछ पूछना है तो प्लीज कमेंट करिएगा, मैं आपके सवालों के जवाब देने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगा। यहाँ पे आप देखिए दोस्तों आपका google ads account ऑलरेडी बन चुका है, यानी कि साइन इन आप हो चुके हैं google ads के अंदर। अब आपको करना क्या पड़ेगा, एड्स क्रिएट करने के लिए आपको अपना google ads का जो एड अकाउंट है वो सेटअप करना पड़ेगा।
तो देखिए वो कैसे कर सकते हैं। मैं आपको बोलूंगा देखिए आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो स्विच टू एक्सपर्ट मोड का ऑप्शन दिखेगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो नीचे आपको नंबर भी दिए हुए होते हैं, उन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हो और इनकी टीम से आप बात करके आप अपना अकाउंट इनसे भी क्रिएट करवा सकते हैं। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे एक्सपर्ट मोड पे, यहाँ पे देखिए आपका जो पूरा का पूरा google ads का डैशबोर्ड है वो चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका चेंज हो चुका है। एंड अब आपसे बोला जा रहा है कि आग अगर आप अपना google ads का एड अकाउंट बनाना चाहते हैं तो पहले आप यहाँ पे कैंपेन क्रिएट करो और उसके बाद ही आप अपना google ads का अकाउंट यहाँ पे बना सकते हैं, कैंपेन वगैरह रन कर सकते हैं। अगर आपको बनाना आता है तो ठीक है, नहीं आता तो मैं आपके लिए बैठा हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको सिखाऊंगा। और उसके बाद दोस्तों आप google ads कैसे बना सकते हैं, अकाउंट कैसे बना सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अभी मैं क्या करूंगा, अभी मैं इसको स्किप कर दूंगा। यहाँ पे स्किप कैंपेन क्रिएशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे देखिए डायरेक्ट आपसे बिलिंग डिटेल्स पूछी जा रही है। तो यहाँ पे इंडिया, आपका time zone, currency automatically save हो गया। एंड यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। ओके, नाउ आप यहाँ पे देख सकते हैं congratulation you are done. And आप एक्सप्लोर योर अकाउंट के ऊपर क्लिक करिए। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपका google ads account सेटअप हो चुका है। एंड अब आप यहाँ पे अपनी कैंपेन्स को क्रिएट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं और आपका जो भी बिजनेस है उसको आप एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं google ads की मदद से। तो नेक्स्ट 10 मिनट्स आप google ads के अकाउंट कैसे बना सकते हैं, आई थिंक आपको वो समझ में आ गया होगा। google ads होता क्या है वो भी आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। आई होप आपको अच्छा लग रहा है वीडियो। प्लीज लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट करिएगा। हमारा चैनल 1 मिलियन टारगेट का है, हमारा चैनल का टारगेट है दोस्तों 1 मिलियन का, तो आप उसको, आ, उसको पूरा करने में हमारी हेल्प करिएगा। अगर आप हमारा हेल्प करेंगे तो हमें भी मोटिवेशन मिलेगा और इसी प्रकार के और वीडियोस मैं आपके लगातार डालता रहूंगा, अपलोड करता रहूंगा। तो अब देखिए दोस्तों हमारा वीडियो वैसे तो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन मैं आपको एक और स्टेप मैं आपको बता देता हूं। एंड आप यहाँ पे कैंपेन कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो आपका अगला 10 मिनट और जाएगा, लेकिन मैं आपको ये बोलूंगा कि आपने 10 मिनट ऑलरेडी दे दिए हैं। अगर 10 मिनट आप और दे देंगे तो आपका ये पार्ट तो क्लियर हो चुका है कि आप google ads क्या होता है, इसका अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपका एक और पार्ट क्लियर कर दूंगा कि यहां पे आप अपना कैंपेन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से हम सीख लेते हैं। करना क्या है, देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको न्यू कैंपेन का ऑप्शन दिखेगा, क्लिक करना है आपको। एंड जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे अब आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां से स्टेप बाय स्टेप आप अपने google ads के अकाउंट बना सकते हैं। तो ये देखिए आपके सामने नया पेज आ गया। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों कैंपेन ऑब्जेक्टिव। कैंपेन का ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है आपका गोल क्या है, किसके लिए आप अपना google ads account बनाना चाहते हैं, google ads campaign बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए अलग-अलग प्रकार के ऑब्जेक्टिव है। आप सेल लाना चाहते हैं, लीड जनरेट करना चाहते हैं, वेबसाइट ट्रैफिक, प्रोडक्शन यानी कि ऐप प्रमोशन या फिर ब्रांड अवेयरनेस, अलग-अलग प्रकार के गोल है आपके पास। तो मैं सिंपली एक के ऊपर आपको बता देता हूं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों वेबसाइट ट्रैफिक मैंने चूज किया। उसके बाद दोस्तों आपको कैंपेन टाइप चूज करना है। आप सर्च में चलाना चाहते हैं, डिस्प्ले में, शॉपिंग में, वीडियो में या डिस्कवरी, कहां चलाना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक करिए। जैसे दोस्तों गूगल में जाके कोई सर्च करेगा वहां पे आपका एड दिखेगा। तो ये है दोस्तों आपका सर्च कैंपेन।
अब आपको करना क्या, देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपकी वेबसाइट का यूआरएल डालना है। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास एक वेबसाइट है दोस्तों, आप अपनी वेबसाइट का यूआरएल यहाँ पे इजीली इस प्रकार से टाइप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे देखिए कन्वर्जन ट्रैकिंग हम यहाँ पे इंस्टॉल नहीं करेंगे। एंड उसके बाद उस कैंपेन नेम आप देना चाहते हो तो अपनी वेबसाइट के नाम से दे सकते हैं, जिसे मैं यहाँ पे वॉक्स कार्ट करके मैं देता हूँ डॉट कॉम, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट इस प्रकार से दोस्तों आप अपना कैंपेन का नेम दे सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप अपनी इस कैंपेन की मदद से किस वेबसाइट को प्रमोट कर रहे हैं। ओके, एंड उसके बाद दोस्तों फाइनली यहाँ पे आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे देखिए आपका बेसिक सेटिंग्स का जो स्टेप है वो पूरा हो चुका है। चलिए अब हम चलते हैं अगले स्टेप पे। तो यहाँ पे देखिए अगला स्टेप आपके सामने आ चुका है और ये है आपका बिडिंग स्टेप। बिडिंग का मतलब होता है दोस्तों आप अपना एक क्लिक पे google ads को कितना चार्ज पे करना चाहेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्लिक का ऑप्शन दिख रहा है एंड यहाँ पे आप मैक्सिमम कॉस्ट सेटअप कर सकते हो। जैसे मैं एक क्लिक का max to max ten rupees Google ads को दे सकता हूँ, ये मैं बता रहा हूँ उसको। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिए अब आपका कैंपेन सेटिंग आ चुका है। यहाँ पे कैंपेन सेटिंग में सर्च में आपको देखिए यहाँ पे इंक्लूड गूगल सर्च पार्टनर आप ये रहने दे सकते हैं, ये वाला आपको हटा लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, ये लोकेशन आपकी आ रही है। तो लोकेशन में आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आप अपना कैंपेन किस लोकेशन में चला रहे हैं, जैसे ऑल इंडिया या फिर आप दोस्तों किसी सिटी में चलाना चाहते हैं। जैसे मेरी सिटी है जयपुर, तो मुझे सिर्फ जयपुर में अपना कैंपेन चलाना है तो मैं क्या करूंगा, देखिए जयपुर राजस्थान को मैं टारगेट कर लूंगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, लैंग्वेज आपकी चूज कर सकते हैं कि किस ऑडियंस को आप टारगेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज हो रखी है। उसके बाद दोस्तों मोर सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे देखिए एड रोटेशन वगैरह देख सकते हो, डेट आप देख सकते हो, शेड्यूल देख सकते हो, ये आपके इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं आपको बोलूंगा कि जब तक आपके अकाउंट में पैसा है तब तक ही आपका कैंपेन चलेगा, उसके बाद कैंपेन ऑटोमेटिकली गूगल पॉज कर देता है। तो पैसे इतने ही डालो जितना आपको google ads का कैंपेन चलाना है। जैसे मॉर्निंग में 10 बजे डालो, हजार रुपए डाले आपने तो 4-5 बजे तक आपका कैंपेन बंद हो जाएगा, उसके बाद आप पैसा मत डालो। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है एंड जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे कीवर्ड्स एंड ऐड का ऑप्शन आपके सामने आ गया है। तो देखिए आजकल गूगल बहुत ज्यादा समझदार हो चुका है, google ads भी बहुत ज्यादा समझदार हो चुका है। तो ये क्या करेगा, देखिए जो भी आपनी वेबसाइट यहाँ पे डाली है उसके अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली जो भी कीवर्ड्स हैं गूगल पे वो सारे के सारे कीवर्ड्स ऑटोमेटिकली ट्रैक कर लेगा, जिससे आपको क्या आसानी होगी, आपको यहाँ पे जा जाके एक एक कीवर्ड्स को रिसर्च नहीं करना और आपको मतलब आपका 50% जो टाइम है वो गूगल ऑटोमेटिकली सेव कर देता है। तो ये देखिए सारे कीवर्ड्स आपके सामने आ रहे हैं। इसी से रिलेटेड अगर आपको और कीवर्ड्स निकालने हैं तो यहाँ पे जाके देखिए आप अपना सर्विस या फिर दोस्तों कीवर्ड टाइप करोगे तो आपको और ज्यादा कीवर्ड्स मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आपको जो कीवर्ड्स मिल रहे हैं वो भी बहुत है, यहाँ पे इतने में ऐड चल जाएगा तो आपका काम हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे देखिए फाइनल स्टेप है आपके ऐड का। तो यहाँ पे देखिए फाइनल यूआरएल हमारा ऑलरेडी डल चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले पाथ में अगर आपको कोई पाथ लगाना तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है, चलेगा। यहाँ पे हेडलाइन ऑप्शन दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं टाइप करूंगा वॉक्सकार्ट डॉट कॉम, ठीक है, एंड यहाँ पे हेडलाइन 2 में बाय Shoes for man with 50% off, ठीक है, get deal today and free delivery. Okay, ये नहीं आ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, हम यहाँ पे get free delivery in all all India. इस प्रकार से दोस्तों आप अपनी हेडलाइंस डालोगे एंड उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड ये आपका डिस्क्रिप्शन ऑप्शन आ रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में देखिए आपको थोड़ी बहुत जानकारी देनी पड़ेगी आपके एड से रिलेटेड। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं क्या करूंगा, मैं तो यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ एंड डिस्क्रिप्शन में वो डाल देता हूँ। आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन थोड़ा लेंथी लिखिएगा, सही तरीके से लिखिएगा। वॉक्सकार डॉट कॉम, यहाँ पे देखिए buy shoes for man with 50% off, ठीक है, इस प्रकार से get deals today and get free delivery in all India. इस प्रकार से दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है एंड उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे नीचे देखिए, अगर आप चाहें तो साइट लिंक ऑप्शन यूज कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप कॉल आउट भी लगा सकते हैं। वैसे ये आपके लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप नंबर दिखाना चाहते हो तो कॉल आउट इस्तेमाल कर सकते हो, अदरवाइज आप कॉल आउट नहीं लगाएंगे तो भी कोई बात नहीं है, आपका ऐड ईजिली चल जाएगा। अगर आप इन सब के बारे में डिटेल्ड वीडियोस चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करिएगा, या फिर दोस्तों मेरे चैनल पे मैंने इनके ऑलरेडी वीडियोस अपलोड कर रखे हैं आपके लिए, जाके उनको आप देख सकते हो और आप सीख सकते हो कंप्लीट कि कॉल आउट्स क्या होते हैं, साइट लिंक्स वगैरह क्या होते हैं। इसके अलावा हमारे एक प्रैक्टिकल लाइव कोर्स है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं एंड आप google ads को प्रैक्टिकली हमारे साथ मिलके सीख सकते हैं। कोर्स की ज़्यादा जानकारी आपको लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर दिया हुआ है मेरी टीम का, आप वहां पे जा सकते हो, google ads की जो कोर्स है उसकी जानकारी ले सकते हो। या फिर दोस्तों आपका कोई बिजनेस है और आप google ads की सर्विस चाहते हैं तो आप हमारी टीम को कॉल भी कर सकते हैं। हम आपको बेस्ट digital marketing services यानी कि google ads services provide करेंगे आपके बिजनेस प्रमोशन के लिए, वो भी दोस्तों कम कॉस्ट में। तो आप टीम को कॉल कर सकते हैं और बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग यानी कि गूगल एड सर्विसेज हमारे साथ मिलकर ले सकते हैं। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे देखिए आपका एड कैंपेन सेटअप हो चुका है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे बजट का ऑप्शन आ रहा है, तो डेली आप कितना बजट यहाँ पे सेट करेंगे वो आपको चूज करना है। तो यहाँ पे देखिए सेट कस्टम बजट के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड उसके बाद दोस्तों आप अपना बजट यहाँ पे डिसाइड कर सकते हो। मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे देखिए बजट अभी तो बहुत ज्यादा हो रहा है हमारी पॉकेट से ज्यादा, तो मैं यहाँ पे दो सौ रुपये डेली स्पेंड करूंगा, तो मैंने यहाँ पे दो सौ रुपये डाला एंड यहाँ पे देखिए नेक्स्ट बटन पे अब आपको दोबारा से क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे हमारा जो कैंपेन है वो कंप्लीट रेडी हो चुका है एंड यहाँ पे देखिए हमारा कैंपेन जो है वो पब्लिश करने के लिए रेडी है। तो यहाँ पे पब्लिश कैंपेन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे पब्लिश कैंपेन के ऊपर क्लिक करोगे हमारा कैंपेन यहाँ पे पब्लिश होना स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए हमारा कैंपेन यहाँ पे पब्लिश हो चुका है। अब देखिए ये कैंपेन अगर आपको चलाना है तो यहाँ पे जाना है आपको टूल्स एंड सेटिंग्स में एंड यहाँ पे देखिए आपको बिलिंग का डिटेल्स दिखेगा। बिलिंग के अंदर आपको जाना है समरी में एंड यहाँ पे आपको करना क्या है, आपका बिल आपको पे करना है, यानी कि आप पेटीएम से या फिर दोस्तों बैंक से या फिर कार्ड से आप यहाँ पे google ads का जो भी बिल है वो आप पे कर दीजिए। यानी कि दो सौ रुपये आप डेली ऐड करना चाह रहे हैं तो वो दो सौ रुपये यहाँ पे ऐड कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों अगले कुछ घंटों में आपका कैंपेन स्टार्ट हो जाएगा गूगल पे चलना, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आपको कंप्लीट जानकारी मिल चुकी होगी गूगल के बारे में, सॉरी google ads के बारे में। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको अच्छा लगा है एंड आपको सारी जानकारी सही लगी तो प्लीज कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। इसी प्रकार के और मेरे साथ वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं तो चैनल को मिस मत करना, सब्सक्राइब करना। एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए मेरे चैनल पे मैंने आपके लिए बहुत सारे नॉलेजेबल वीडियोस डाल रखे हैं जिनको आप जाके एक बार जरूर देखना। अगर आप मेरे चैनल के वीडियोस को देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा फ्री में, और आप उन सभी वीडियोस को देख के बहुत सारा ज्ञान ले सकते हैं फ्री में और कई तरीकों से आप पैसे कमा सकते हैं घर बैठे। तो एक बार चैनल पेज पे जरूर विजिट करना और आपको जो भी वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है, उसको आप एक बार वॉच करना, आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिलेगा। और साथ ही साथ अगर आप सीखना चाहते हैं इन फ्यूचर वो भी फ्री में, तो आप चैनल को मिस मत करना, सब्सक्राइब करना। एंड आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं दोस्तों, इस चैनल का टारगेट है हमारा वन मिलियन का। वो अगर आपको लगता है तो हमारे हमारे चैनल को सपोर्ट करिएगा, आपके सपोर्ट की जरूरत है। अगर सपोर्ट करोगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियोस हम आपके लिए लगातार फ्री में अपलोड करते रहेंगे। दोस्तों अगर आप घर बैठे डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स करना चाहते हैं या फिर आप digital marketing services लेना चाहते हैं तो हमारी टीम को आप कॉल कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर दिया हुआ है, आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं और आप हमारे साथ लाइव घर बैठे डिजिटल मार्केटिंग कोर्स या फिर दोस्तों digital marketing services के बारे में ज्यादा जानकारी ले सकते हैं। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।